Hello all of you and a very good evening to all. आज का जो हमारा वीडियो है वो पुरस्कार और सम्मान के ऊपर है। इससे पहले हमने जो है राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, आर्थिक और प्रादेशिक परिदृश्यों को अच्छी तरीके से पढ़ लिया है। एग्जाम ओरिएंटेड जितने भी आर्टिकल्स काम के थे उनका हमने अच्छे से एनालिसिस किया है और जो भी एडॉन्स थे वो मैंने इस मैगजीन में आपको करवा दिए हैं। आज का जो पोर्शन है वो पुरस्कार और सम्मान के ऊपर है। इसके दो वीडियोज़ आपको बनेंगे क्योंकि थोड़ा सा बड़ा पोर्शन है ये, तो इसको आप ज़रूर से देखिएगा। आपको जो प्रीवियस हमारे वीडियोज़ है अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आप हमारा प्लेलिस्ट जो है study for R S and I S channel का यूट्यूब चैनल पे वहाँ जाकर के देख सकते हैं, या फिर आप जो है Telegram channel study for R S and I S उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको काफ़ी हेल्पफुल सामग्री आपको वहाँ पर मिलेगी। rpsc से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो आपको मिलेंगे। जितने भी मैगजीन्स के पीडीएफ हैं जो हम 2019 से कवर करते हुए आ रहे हैं उन सभी के पीडीएफ आपको वहाँ पर अवेलेबल होंगे। और उसके अलावा मेरे द्वारा जो लिखे गए आर्टिकल्स हैं जो कि आपके आरएस मेंस और एसे राइटिंग में हेल्प कर सकते हैं वो भी आपको वहाँ पर अवेलेबल होंगे। तो आप उस चैनल को ज़रूर से ज्वाइन करें। अगर आपका कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम जो हमारा आईडी है वहाँ पर भी आप जा करके हमें बता सकते हैं। इस मैगजीन के लिए मैं ये कहूँगी कि आप इसको फिजिकल फॉर्म में ख़रीदें ताकि आपको जब भी कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ लिखाई जाए आप उसको वहाँ पर नोट डाउन कर लें और रिवीजन में आपको ज़्यादा आसानी रहेगी। ये मैगजीन जो है सभी प्रकार के जो करंट अफेयर्स हैं उनके लिए बेस्ट मैगजीन है। अगर यूपीएससी की मैं बात करूं तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आप यहां से गैदर कर सकते हैं और एड ऑन अगर आपको करना है तो आप विजन, दृष्टि वगैरह की मैगजीन को रेफर कर सकते हैं। बाकी अगर आप rpsc में RAS की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैगजीन सफिशियंट है। इसमें आप जो है जैसे कि और अदर मैगजीन है उसको आप देख सकते हैं, बाकी ये मैगजीन जो है अपने आप में सफिशियंट है ऐसा मैं क्लेम कर सकती हूँ। और अगर आपके अदर एग्जाम्स हैं तो आप उसका जो है थोड़ा आप देख लीजिएगा। जैसे मान लीजिए कोई लोग एसएससी की तैयारी करते हैं तो आप अपने क्वेश्चन पेपर को देखिए कि आपकी किस प्रकार के क्वेश्चंस को पूछा जाता है, फिर आप करंट अफेयर्स की तरफ जाइए, ठीक है। तो अब जैसे कि यहाँ पर आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं पुरस्कार एवं सम्मान। तो देखिए पुरस्कार और सम्मान क्या है, ये इन्फॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है। इसके अंदर अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता, आप इसमें कोई भी वेग आइडिया नहीं लगा सकते। तो ये वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ये आपके जैसे कि rpsc के जैसे एसीएफ फॉरेस्ट वाला भी एग्जाम हुआ तो उसके अंदर कई सारे क्वेश्चन जो है पुरस्कार सम्मान से पूछे हैं। सब इंस्पेक्टर का जो एग्जाम होने वाला है उसमें इनसे क्वेश्चन आपको पूछेंगे। और अगर एसएससी का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपसे जो है इनसे रिलेटेड ज़्यादा सवाल आपसे पूछे जाते हैं। तो इसीलिए जो है ये वाला पोर्शन आप लोगों के लिए काफ़ी काम का है। तो अब हम जो है ज़्यादा समय ना लेते हुए इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है देखिए अमर्त्य सेन को सार्वजनिक विज्ञान में स्पेन का सर्वोच्च पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है। पहले तो आप ये जानें कि अमर्त्य सेन कौन है। तो ये भारतीय इकोनॉमिस्ट हैं। फिलहाल ये जो है यूएस और यूके के अंदर रह करके अपना कार्य करते हैं, ये उनकी कर्मस्थली है, बाकी ये है भारतीय। और इनको जो है 1998 के अंदर, ठीक है, 1998 के अंदर इनका जो कार्य है पोवर्टी एंड फेमाइंस, यानी कि गरीबी और फेमाइन को क्या कहते हैं, अकाल, उसके ऊपर इन्होंने जो है अपने थीसिस लिखे थे, उसके ऊपर इनको जो है अवार्ड दिया गया था। इन्होंने उसमें ये कहा था कि गरीबी का एकमात्र कारण ये नहीं होता है कि खाना नहीं मिल रहा, गरीबी का कारण होता है इनइक्वालिटी, यानी कि जो असमानता है समाज में वो गरीबी का मुख्य कारण है।
तो उसके ऊपर इनका जो शोध पत्र था वो काफ़ी जो है ठोस था, प्रमाणिक था, इसलिए इनके वो जो है नोबल प्राइज़ जो है वो मिला है। प्रतिष्ठित पुरस्कार है नोबल प्राइज़, वो इनको 1998 में दिया गया था। और 1999 के अंदर सेम नेक्स्ट ईयर ही इनको भारत ने भारत रत्न जो है उस पुरस्कार से भी सम्मानित किया है, ठीक है। तो ये हमको ध्यान रखने वाली बात है। अभी इनको तीसरा, इनके जो कहते हैं ना, इनके कैप के अंदर तीसरा फेदर बना है, ये है स्पेन का सर्वोच्च पुरस्कार है, वो इनको मिला है, जिसका नाम है प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियासिस अवार्ड, ये इनको भी दिया गया है। तो अब ये इनको जो है अपने मानविकी और जो सार्वजनिक मामले हैं उनके ऊपर जो इनका कार्य है उसके उसके ऊपर जो है इनको दिया गया है। तो सेम वही चीज़ है, असमानता, बीमारी, अज्ञानता के खिलाफ लड़ाई में इनका जो योगदान है, जो इन्होंने सिद्धांत दिए हैं, उनके बेसिस पर उनको ये अवार्ड दिया गया है। अब कितनी राशि है, क्या दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अवार्ड का नाम ध्यान रखिएगा, किसको दिया गया है वो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं। सो नेक्स्ट जो हमारा अवार्ड है वो है तीन भारतीय शांति सैनिकों को मरणोपरांत जो है प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र पदक जो है वो दिया गया है। तो देखिए अब इन सैनिकों के नाम जो है ये आप देख लेंगे यहाँ पर। इनको पहली चीज़ तो ये कि इनको दिया क्यों गया है, तो देखिए ये जो है यूएन पीस कीपिंग जो इनकी आ, क्या कहें उसको, यूएन पीस कीपिंग यानी कि संयुक्त राष्ट्र का जो शांति सेना है उसके अंदर इन्होंने जो है अपनी सेवाएं दी थी और वहीं पर उन्होंने अपनी आ, मतलब ये जो है इन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी, इसीलिए जो है इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ हम ये जानें कि यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस क्या होती हैं। तो देखिए यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस संयुक्त राष्ट्र की शांति सेनाएं होती है जो कि जहां पर भी इनकी आवश्यकता होती है वहां पर इनको भेजा जाता है। अब इसके अंदर कौन मेंबर्स होते हैं, तो देखिए जितने भी संयुक्त राष्ट्र के मेंबर्स हैं उन मेंबर्स, वो मेंबर्स वॉलंटरी यानी कि अपने तरफ से ही जो है इन शांति सेनाओं को भेजते हैं। भारत इसमें सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट करने वाला देश है, सबसे ज़्यादा शांति सेनाओं के अंदर जो है भारत के व्यक्ति शामिल हैं और इनका जो फंडिंग है वो यहीं के जो ये जो मेंबर स्टेट्स हैं वही करते हैं, ठीक है। तो अब ये जो यूएन पीस कीपिंग फोर्स का जो डे आता है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस आता है, वो आता है 29 मई को। इसको हम देख लेते हैं। तो इस इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है 29 मई को international day of United Nations peace keepers, और ये आपको ब्लू कलर की जो कैप दिख रही है, तो ये जो पीस कीपर्स होते हैं इनको जो है ब्लू हेलमेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि इनकी ड्रेस जो होती है ना वो ब्लू कलर की होती है। तो इनको जो शांति सेना वाले जो होते हैं इनकी ड्रेस ऐसी होती है, इसलिए इनको जो है ब्लू हेलमेट भी कहा जाता है। तो 29 मई को जो है ये मनाया जाता है दिवस, और इसी दिवस पर जो ये तीन सैनिक शहीद हुए हैं इनको जो है ये अवार्ड भी दिया गया है। अब हम इनके नाम देख लेते हैं। एक का नाम है कॉर्पोरल युवराज सिंह, ये भारतीय शांति दूत ने दक्षिणी सूडान जो है वहाँ पर संयुक्त राष्ट्र मिशन मिशन के साथ में जो है कार्य किया था। दूसरे हैं इवान माइकल पिकार्डो, ये नागरिक शांति रक्षक ने दक्षिण सूडान में, ये भी दक्षिण सूडान में ही थे। फिर है मूलचंद यादव, ये नागरिक शांति रक्षक ने इराक में संयुक्त राष्ट्र सहायता मिशन के साथ में जो है वो कार्य किया था। तो ये थे इन दो तीनों सैनिकों के बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल है professor C N R Rao को international I E sorry I N I award जो है उससे सम्मानित किया गया है।
तो ये जो अवार्ड है इंटरनेशनल एनी अवार्ड्स, इससे जो है इनको भारतीय वैज्ञानिक जो हैं उनको सम्मानित किया गया। इनको पहले भारत रत्न का अवार्ड भी दिया जा चुका है सी एन राव को। ये इसरो के अंदर जो है इसके जो है चीफ भी रह चुके हैं। ये जो पुरस्कार है इसको जो है एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है। इंटरनेशनल ई एन आई जो अवार्ड है उसको एनर्जी रिसर्च का जो है नोबेल पुरस्कार माना जाता है, इसलिए देखिए ये अवार्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आपसे किसी एग्जाम में इसके बारे में पूछ लिया जाए, ठीक है, तो इसको हमको ध्यान में रखना है। फिर जो है ये ये जो अवार्ड है इनको कार्बन नैनो ट्यूब्स और जो मेटल ऑक्साइड कार्बन नैनो ट्यूब्स है और जो अन्य अन्य सामग्री है और जो द्विआयामी प्रणाली है उसके लिए जो है ये अवार्ड इनको दिया गया है। हालांकि इतना काम का नहीं है, ये पता होना चाहिए कि ये जो अवार्ड है इंटरनेशनल एनी अवार्ड ये भारतीय जो वैज्ञानिक है उनको दिया गया है जिनका नाम है professor C N R Rao. Next हम देखते हैं डॉक्टर डी नागेश्वर रेड्डी जो है उनको रुडोल्फ वी शिंडलर से पुरस्कृत होने वाली ये पहली पहले जो है वो भारतीय बने हैं। तो ये जो है एक जो है ये जो अवार्ड है ये जो है किसके नाम पर है, तो गैस्ट्रोस्कोपी के जो फादर रहे हैं जिनका नाम था रुडोल्फ रुडोल्फ वी शिंडलर, इनके नाम पर जो है ये पुरस्कार रखा गया है। और ये पुरस्कार जीतने वाले भारत के पहले जो डॉक्टर बने हैं उनका नाम क्या है, डॉक्टर रेड्डी। तो ये हमको ध्यान रखना है। ये जो है ए आई जी हॉस्पिटल के अध्यक्ष रहे हैं। नेक्स्ट है भारत जैव विविधता पुरस्कार। तो भारत जैव जो जैव विविधता दिवस है यानी अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस है जिसको कि 22 मई को मनाया जाता है, उस उस दिन जो है इन अवार्ड्स को जो है प्रदान किया गया है। इनका नाम है इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड्स। तो देखिए ये जो अवार्ड्स है एक तो संयुक्त राष्ट्र और दूसरा जो हमारे यहाँ का केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, प्लस जो हमारा राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है, इन तीनों की जो है ये संयुक्त पहल पर ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। अब ये जो पुरस्कार है तीन लोगों को दिया गया है। तो पहला तो ये है कि जो केरला का, सॉरी, एक तो जो है कृषि और पारिस्थितिकी विकास संस्थान, इन इसको जो है ये ये पुरस्कार जो है जैविक संसाधनों के सतत उपयोग यानी सस्टेनेबल जो यूज़ है उसको लेकर के दिया गया है। और जो केरल के ट्यूबर मैन है शाजी एन एम ने पालतू प्रजातियों के संरक्षण की व्यक्तिगत श्रेणी में ये पुरस्कार जीता है। फिर नागालैंड की जो एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसका नाम है Khonoma nature conservation and tragopan sanctuary, इसने जो है जैविक संसाधनों के सतत उपयोग के श्रेणी में ये पुरस्कार जो है वो जीता है। तो ये न्यूज़ आर्टिकल भी इम्पोर्टेंट है। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट पुरस्कार है टेम्पल्टन पुरस्कार। टेम्पल्टन पुरस्कार जो है अभी जो प्रसिद्ध वैज्ञानिक प्रकृतिवादी और कार्यकर्ता हैं जिनका नाम है जेन गुडॉल, उनको जो है ये पुरस्कार अभी 2021 में दिया गया है। इन्होंने क्या किया है कि जानवरों की जो बुद्धि और मानवता पर अनेक उनके जो जीवन के काम को मान्यता देने के लिए उन्हें पुरस्कार दिया गया है। फिर जो है इसको इम्पोर्टेंट क्यों है इसको पढ़ना, तो यहाँ देखिए कि ये जो पुरस्कार है सबसे पहली बार जो है ये मदर टेरेसा को जो है वो प्रदान किया गया था, ठीक है। तो इसीलिए जो है इस पुरस्कार के बारे में जानना आवश्यक था। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है यूनेस्को का Guillermo Cano world press freedom पुरस्कार।
ये जो पुरस्कार है ये पत्रकारिता के क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार इसको मान सकते हैं। तीन मई को जो है ये पुरस्कार दिया दिया जाता है। तीन मई को विश्व प्रेस फ्रीडम डे जो है, इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम डे वो मनाया जाता है। तो उस दिवस पर जो है ये पुरस्कार दिया जाता है। और इस बार फिलीपींस के पत्रकार को जो है, जिनका नाम है मारिया रेसा, इनको ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है। और इसकी शुरुआत जो है 1997 में जो है की गई थी। एक, एक पत्रकार थे, उनके, उनकी स्मृति में इसको दिया जाता है। हालाँकि देखिए ये जो है अभी फिलीपींस के किसी पत्रकार को मिला है तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर किसी भारतीय को मिलता तो उसको याद रखना आवश्यक हो जाता, बाकी इतना कुछ विशेष है नहीं, छोड़ सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट है केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो है हमारे रमेश पोखरियाल, उनको अंतर्राष्ट्रीय अजेय स्वर्ण पदक के लिए जो है चयनित किया गया है। तो देखिए केंद्रीय जो शिक्षा मंत्री है उनको वैश्विक महर्षि महेश योगी संगठन एवं विश्व के महर्षि विश्वविद्यालयों की ओर से जो इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अजेय स्वर्ण पदक जो है उसके लिए चयनित किया गया है। तो ये भी अपने तरह का एक पुरस्कार है। और इसमें जो है इनको जो ये पुरस्कार है ये किस लिए दिया गया है, तो ये हमको ध्यान रखना है कि इनको जो ये पुरस्कार है ये इनके उत्कृष्ट लेखन के लिए, राइटिंग स्किल्स के लिए जो है, ये क्योंकि लिखते हैं ये खुद हिंदी साहित्य में भी लिखते हैं, इसलिए इनका नाम देखेंगे आप निशंक जो इन्होंने लगाया है, ये साहित्य वाले जो होते हैं वो अपना नाम जो है एक खुद से सेल्फ पेन नेम जो है अपना रखते हैं, ठीक है, इनके द्वारा खुद का पेन नेम रखा जाता है। तो इनका पूरा नाम है रमेश पोखरियाल और जो निशंक लगाते हैं ये ये इनका पेन नेम है, ठीक है। तो ये जो है इनको उत्कृष्ट लेखन और सामाजिक और राजनीतिक दायित्वों का वैश्विक स्तर पर माननीय मानवीय मूल्यों की स्थापना के उल्लेखनीय कार्य के लिए जो है इनको ये अवार्ड दिया गया है। फिर नेक्स्ट है पंद्रहवा शेख जायद बुक पुरस्कार। तो देखिए जो शेख जायद बुक पुरस्कार है ये इंपॉर्टेंट इसलिए दो कारणों से। पहली चीज़ तो ये कि अरबी जो जगत है, अरब जगत जो है यानी कि सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, ये वाला जो एरिया है जिसको हम अरब क्षेत्र कहते हैं, इसके अंदर इस इस अवार्ड को नोबल पुरस्कार माना जाता है। साहित्य के क्षेत्र में ये नोबल पुरस्कार के समान है। दूसरा ये जो है किसी भारतीय को मिला है, तो भारतीय कौन है, तो देखिए मुंबई में जन्मे डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन को पंद्रहवें शेख जायद बुक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वह पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला जो है वो बन गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इनको याद रखना ज़रूरी है। फिर जो है इन्होंने ये जो पुरस्कार है शिकागो विश्वविद्यालय में अरबी साहित्य के प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरा ने अपनी पुस्तक अरबी आरेशन यानी art and function, Arabic oration art and function के लिए जो है ये पुरस्कार जो है इनको दिया गया है। नेक्स्ट है विश्व खाद्य पुरस्कार 2021। तो देखिए ये पुरस्कार जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है। ये पुरस्कार जो है भारत की जो भारतीय मूल की हैं और प्रसिद्ध वैज्ञानिक है जिनका नाम है डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिल्स तिलस्टेड, इनको जो है पुरस्कार 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार जो है उनसे सम्मानित किया गया है। ये जो है बेसिकली रहने वाली है ट्रिनिडाड और टोबैगो की और डेनमार्क यहाँ की जो है इनको दोहरी नागरिकता है, ठीक है।
और इन्होंने जो है समुद्री भोजन और खाद्य तंत्र के लिए समग्र और पोषण के प्रति संवेदनशील दृष्टिकोण विकसित करने हेतु उन्हें पुरस्कार के लिए जो है वो चुना गया है। यह यहाँ पे इनकी जो है पिक्चर देख सकते हैं। यह जो पुरस्कार है विश्व खाद्य पुरस्कार, ये उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने भुखमरी को कम करने और वैश्विक खाद्य सुरक्षा को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। इस अवार्ड के बारे में कुछ देख लेते हैं। 1986 में विश्व हरित क्रांति के जो सूत्रधार हैं, जिसको ग्रीन रेवोल्यूशन आप कहते हैं, तो इसके जो सूत्रधार थे जिनको कि जिनका नाम है डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग, उनको ये पुरस्कार जो है पहली बार दिया गया। सॉरी, उन्होंने जो है इस पुरस्कार को शुरू किया। फिर ये जो पुरस्कार है ये फर्स्ट पुरस्कार जो है 1987 में भारत में जो हरित क्रांति के जनक रहे डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, उनको दिया गया है। और 2020 में जो लेटेस्ट ये जो अवार्ड है ये भी भारतीय मूल के ही प्रसिद्ध अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक थे डॉक्टर रतन लाल, उनको जो है अवार्ड प्रदान किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इनके बारे में आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हम देखते हैं वो है मेक्सिको की जो एंड्रिया मेजा है, उनको जो है अभी मिस यूनिवर्स का जो खिताब है वो मिल चुक मिला है। तो ये जो है कहाँ की है, तो मेक्सिको की ये रहने वाली है और इनका नाम है एंड्रिया मेजा। तो इनकी फ़ोटो भी हम जो है यहाँ देख सकते हैं। इनको जो है मिस यूनिवर्स का खिताब मिला है। हो सकता है किसी एग्जाम में पूछ ले। तो देखिए भारत से तो अब तक दो ही मिस यूनिवर्स बनी है, एक तो थी सुष्मिता सेन और तीसरी दूसरी थी लारा दत्ता। ठीक है, उनके अलावा जो है ये अवार्ड अभी तक किसी को नहीं मिला है, भारत से दो ही हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट अवार्ड है कि नागालैंड के जो एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है नुकलू फोम, इनको जो है ये पर्यावरणविद है यानी इन्वायरमेंटलिस्ट है, इनको जो है प्रसिद्ध विटली अवार्ड जो है वो सम्मान वो दिया गया है। ये विटली अवार्ड जो है यूके का है और ये जो अवार्ड है ये किस लिए दिया जाता है, तो नेचर के संबंध में जो कार्य करते हैं उनको ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। विटली फंड फॉर नेचर के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है और ये जो है ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी इस अवार्ड को जाना जाता है। तो ये जो अभी न्यूक्लियोफोम है ये ये पुरस्कार पाने वाले एकमात्र भारतीय हैं, इसलिए ये अवार्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको हमको याद में रखना है। अब देखिए ये जो पुरस्कारों वाला है ना, अब ये बड़ा बोरिंग टॉपिक है, मोनोटोनस है। अब आपको इसमें बोरियत लगेगी, आपको लगेगा ये भी अवार्ड इंपॉर्टेंट, ये भी रिस्क नहीं ले सकते ना, हो सकता है पूछ ले आपसे, क्योंकि एकमात्र भारतीय को मिला है, पहला अवार्ड मिला है, तो इस तरीके की चीज़ें तो हमें याद करनी पड़ेगी। भरोसा नहीं है, rpsc का भी आजकल भरोसा नहीं है और अदर एग्जाम्स का तो वैसे ही भरोसा नहीं है, कुछ भी पूछ लेते हैं। ठीक है, तो अगर कोई पैटर्न फॉलो होता है तो ठीक है, लेकिन नहीं फॉलो होता है तो आपको फिर जो है ये रिस्क लेना पड़ेगा कि आपको ऐसे अवार्ड्स को जो है लिख लेना पड़ेगा। दो तीन बार अगर आप उसको पढ़ेंगे तो आपके माइंड में ऑटोमेटिकली, क्योंकि चार ऑप्शन रहते हैं तो क्लिक हो ही जाता है कि यही होगा, प्रोबेबली यही आंसर होना चाहिए। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी हम चॉइस वाले क्वेश्चन करते हैं, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन करते हैं, आपकी जो फर्स्ट इंस्टिंक्ट कहती है ना कि ये आंसर होना चाहिए, तो वही सही होता है। क्यों? क्योंकि दिमाग के अंदर जब भी हम कोई चीज़ नहीं पढ़ते हैं तो वो पहली चीज़ ही हमारे सबकॉन्शियस में जाती है। इसीलिए जब हम पहली बार किसी का जो देखते हैं चार ऑप्शंस, तो हमारा जो फर्स्ट इंस्टिंक्ट जाता है वो प्रोबेबली वही जो है वो करेक्ट होता है। ठीक है, तो उस पर हमको जो है टिक लगाना चाहिए। बाकी तो और तो कई सारे होते हैं, बाद में तो हम कंफ्यूज होते रहते हैं उसमें, लेकिन बेसिकली यही फंडा है कि जो फर्स्ट आपको क्लिक होता है वो आपका आंसर सही होता है, क्योंकि दिमाग जो रिकॉल करता है वो पहली बार पढ़ा हुआ चीज़ जो है वो उसी को रिकॉल करता है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं ऑस्कर अवार्ड्स।
ऑस्कर अवार्ड्स तो आपको पता ही है कि फ़िल्मों में दिया जाता है, हॉलीवुड फिल्म्स को जो है ये अवार्ड जो है देते हैं। देखते हैं आगे इसमें। तो ये जो है वर्ष 2020 में और 2021 की शुरुआत में प्रदर्शित फिल्मों के लिए Academy of Motion Picture Arts and Sciences की ओर से नाइन्टी थर्ड ऑस्कर अवार्ड समारोह का आयोजन हॉलीवुड के लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया अमेरिका के अंदर जो है यूनियन स्टेशन और डॉल्बी थिएटर के अंदर इसको संपन्न हुआ है। ये हालांकि हमारे किसी काम की नहीं, मैंने तो वैसे ही रीड किया है। अब ये किस किस को मिला है वो हम देखते हैं, इसकी लिस्ट होगी यहाँ पे। हाँ, तो देखिए इसमें जो है कैटेगरीज दे रखी है, वो कैटेगरीज को देख लेते हैं। सो देखिए ये वाला जो अवार्ड है इसके अंदर फिल्म के लिए जो है ये है क्लो जाओ नाम के जो निर्देशक निर्देशक है, निर्देशिका है, ये देखिए यहाँ पे इनकी एक पिक्चर है, उसको जो है सबसे ज़्यादा पुरस्कार मिले हैं। इस पिक्चर का नाम है नोमैड लैंड और इसको सर्वाधिक तीन ऑस्कर पुरस्कार जो है वो प्राप्त हुए हैं, एक तो बेस्ट पिक्चर का, बेस्ट एक्ट्रेस का और बेस्ट डायरेक्शन का। ठीक है, द फादर और Judas and the Black Messiah, Ma Rainey's Black Bottom, Mank, Soul और साउंड ऑफ मेटल फिल्मों को दो दो ऑस्कर जो है वो प्राप्त हुए हैं। अब इतने तो याद रहेंगे नहीं, जो बेस्ट जो डायरेक्टर है और फिल्म है उसको जो है याद रख लिया जाए तो ज़्यादा बेटर है। और उसके अलावा जो आपको अगर यहाँ पर लगता है, जैसे कि अभी यहाँ पर इंडियन सिनेमा को लेकर के कुछ विशेष रुझान रहा नहीं, जैसे इरफान खान और भानु भानु अथैया जो थी, भानु अथैया जो है वो कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर रही हैं, इनको जो है ये अवार्ड अवार्ड नहीं दिया दिया गया, इनको श्रद्धांजलि दी गई है। और उसके अलावा जो प्रियंका चोपड़ा है उनकी कोई फिल्म है जिसका नाम है द वाइट टाइगर, इसको बेस्ट ऑडिट प्ले के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन इनको ये अवार्ड नहीं मिला, ये अवार्ड द फादर फिल्म को मिला है, तो इस पर कोई क्वेश्चन बनने के चांसेस है नहीं। तो अगर आपको जो है देखना हो तो आप ये लिस्ट जो है इसको देख सकते हैं। बाकी कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से बनेगा इस पर मुझे जो है संदेह है थोड़ा, बाकी आप देख लीजिएगा आपके एग्जाम के हिसाब से, जैसे कि कोई एसएससी बैंक वगैरह की तैयारी कर रहे हो, वहाँ अगर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हों तो आप और इसको देख सकते हैं, याद कर सकते हैं। नेक्स्ट जो अवार्ड है वो है केन विलियमसन जो है उनको चौथी बार सर रिचर्ड हेडली पुरस्कार जो है वो दिया गया है। ये न्यूजीलैंड के कैप्टन रहे हैं और इन्होंने जो है वार्षिक जो क्रिकेट पुरस्कार होते हैं उनके सभी प्रारूपों में अच्छे प्रदर्शन के लिए छः वर्ष में चौथी बार प्रतिष्ठित सर रिचर्ड हेडली पदक जो है उसके लिए इनको चुना गया है। चौथी बार जो है इनको ये अवार्ड दिया गया है। इसके साथ ही वह वर्ष के सर्वश्रेष्ठ जो है वो टेस्ट क्रिकेटर भी जो है वो बन गए हैं। तो ये हमको ध्यान में रखना है। और फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट अवार्ड देखते हैं, क्योंकि देखिए क्रिकेट के ऊपर जो है क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अभी मैंने एक एग्जाम का पेपर देखा था, rpsc के द्वारा लिया गया था, उसके अंदर तो जो है वो क्रिकेट का पूरा वो टेस्ट मैच और कितने रन बने हैं वो तक पूछ लिया था। तो यहाँ जो क्रिकेट अवार्ड्स होते हैं उनको थोड़ा सा ध्यान में रख करके हमको पढ़ना चाहिए, उस पर क्वेश्चन आ जाते हैं। फिर है विजडन अल्मनाक 2021 वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के 50 वर्ष। तो पहले वनडे इंटरनेशनल की 50वीं वर्षगांठ पर प्रत्येक दशक के जो पांच एक दिवसीय क्रिकेटरों को जो है विजडन अल्मनाक्स के 2021 के जो संस्करण है उसके अंदर जो है वो सूची सूचीबद्ध जो है वो किया गया है।
तो 1971 और 2021 के मध्य प्रत्येक दशक दशक यानी होता है 10 साल में एक क्रिकेटर का चयन जो है वो किया गया है। भारतीय टीम के कप्तान जो विराट कोहली है उनको 2010 के दशक के लिए जो है चुना गया है। 2000 के दशक के लिए जो है क्रिकेटर, एक दिवसीय क्रिकेटर जो थे जिनको, जिनका नाम है मुथैया मुरलीधरन, ये जो है श्रीलंका के थे। 1990 के दशक का एक दिवसीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर, 1980 के लिए कपिल देव और 1970 के लिए सर विवियन रिचर्ड्स, इनको जो है वो चुना गया है। जो विजडन पत्रिका है उसने 1970 के दशक का वेस्ट इंडीज़ के विवियन रिचर्ड्स को तथा 2000 के दशक का श्रीलंका के मुथैया मुरलीधरन को एक दिवसीय क्रिकेटर जो है वो चुना है। अब इन अवार्ड्स के बारे में एक नज़र देख लेते हैं। जो विजडन अल्मनाक 2021 अवार्ड के जो विजेता हैं वो हैं leading cricketer of the year Ben Stokes जो कि इंग्लैंड, बेन स्टोक्स जो कि इंग्लैंड के हैं। ये इंग्लैंड के स्टार ऑलराउंडर है। बेन स्टोक्स ने लगातार दूसरी बार ये अवार्ड जीता है। वह इंग्लैंड के ऐसे पहले खिलाड़ी हैं जिन्हें एक से अधिक बार जो है ये पुरस्कार मिला है। भारतीय कप्तान जो है कप्तान विराट कोहली जो है उन्हें लगातार तीन वर्ष 16, 17 और 18 में ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। लीडिंग जो वुमेन क्रिकेटर है वो है बेन मुनी जिनको ऑस्ट्रेलिया की है और ये उनको अवार्ड दिया गया है। और लीडिंग टी ट्वेंटी जो क्रिकेटर है इन द वर्ल्ड वो है किरान पोलार्ड, ये वेस्ट इंडीज़ के हैं। तो इनके नाम हमको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं सेवेंटी फोर्थ बाफ्टा अवार्ड्स। तो बाफ्टा का मतलब है British Academy of Films and Television Arts. इन पुरस्कारों का वितरण जो है लंदन के अंदर रॉयल अल्बर्ट हॉल के अंदर जो है वो किया गया किया जाएगा। और जो ये अवार्ड्स जो है वो है क्लो जाओ द्वारा निर्देशित फिल्म नोमैड लैंड को और सराह गेवरॉन को सर्वाधिक सात सात नॉमिनेशन इसमें मिले हैं, जिसमें नोमैड लैंड सर्वाधिक चार पुरस्कार जीतने में जो है वो सफल रही हैं। आपने अगर आपको याद हो तो अभी हमने ऊपर ऑस्कर अवार्ड्स पढ़े थे, तो ऑस्कर अवार्ड में भी ये फिल्म जो है नोमैड लैंड, इसी को ये जो है सबसे ज़्यादा पुरस्कार मिले हैं और इसकी जो डायरेक्टर हैं उनका नाम है क्लो जाओ, ठीक है। तो ये हमने देख लिया यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म निर्देशक इसकी भूमिका में ये अवार्ड इनको मिला है। और ज़्यादा तो देखिए डिटेल्स है, अगर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो तो पढ़िए, बाकी जो है rpsc में तो कम ही चांस है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है Guneet Monga knight of the year award arts and letter सम्मान से जो इनको सम्मानित किया गया है। तो देखिए द लंच बॉक्स और मसान जैसे फिल्मों के लिए जाने जाने वाली निर्माता गुन, गुनीत मोंगा जो है इनको फ्रांस का दूसरे सबसे बड़ा जो है नागरिक सम्मान जो है जिसका नाम है knight of the order of arts and letters, ये अवार्ड जो है इनको दिया गया है। तो थोड़ा नाम आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि ये जो है प्रतिष्ठित सम्मान जो है ये इनको दिया गया है। ये दूसरा सबसे बड़ा नागरिक फ्रांसीसी सम्मान है और इससे पहले इससे मेरियल स्ट्रीप, लियोनार्डो डिकार्पो और ब्रूस विलिस जैसे बड़े हॉलीवुड नामों से जो है इनको सम्मान जो है वो सम्मानित किया गया है इस अवार्ड से। और जैसे शाहरुख खान, ऐश्वर्या राय, अमिताभ बच्चन, नंदिता दास, कल्कि कोचलिन, अनुराग कश्यप, कमल हसन, ऐसी भारतीय हस्तियों को भी जो है इन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो मसान और ये जो फिल्म थी द लंच बॉक्स, इनकी जो डायरेक्टर है गुनीत मोंगा, इनको जो है ये अवार्ड अभी दिया गया है, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। फिर है दूती चंद छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से जो है उनको सम्मानित किया गया है। तो ये भारत की महिला धाविका है और जकार्ता एशिया खेलों में 100 तथा 200 मीटर में रजत पदक जीतने वाली दूती चंद जो है उनको छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया है।
दुती चंद के अलावा ये पुरस्कार प्राप्त करने में तीजन बाई, शुभ्रा मुदगल और रेबका ममन, जान सबा हाजी, राणा सफ़ी, बुधरी ताती, केश कुंवर, पानिका और अमिता श्री श्रीवास, लक्ष्मी करियारे, अमीरा शाह, यशिका दत्त, अंकिता गुप्ता, स्वती अवस्थी शामिल हैं। सविता अवस्थी। दूती चंद का मेन जो नाम है वो हमको ध्यान रखना है। तो दूती चंद को जो है खेल में उनके योगदान के लिए इस अवार्ड के लिए चुना गया है। हम इस, इनका नाम इसलिए ध्यान में रखेंगे क्योंकि हमको स्पोर्ट्स भी पढ़ना है आरएस के पेपर में, तो वहाँ हो सकता है इनके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाए। वर्ष 2019 में दूती ने इटली में आयोजित हुए वर्ल्ड यूनिवर्सिटी खेलों में स्वर्ण पदक जीता था और वो ऐसा करने वाली भारत की पहली महिला एथलीट बनी थी। उसके अलावा 2018 जकार्ता एशिया खेलों में 100 और 200 मीटर में रजत पदक इन्होंने जीता था। उन्होंने 100 मीटर में जो है 11.22 सेकंड का राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा ये सम्मान कानून, शिक्षा, साहित्य, इतिहास, संगीत, व्यवसाय, खेल कूद, कानून परिवर्तन और ये जो आदि आदि चीज़ें हैं उनमें, उनके क्षेत्र में छत्तीसगढ़ और भारत के अन्य हिस्सों से महिलाओं को और इन विभिन्न क्षेत्रों में देश और राज्य स्तर पर अन्य उल्लेखनीय कार्यों में योगदान के लिए जो है वो दिया जाता है। तो ये छत्तीसगढ़ सरकार का जो है ये पुरस्कार है जो कि दूती चंद को दिया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं और यह पुरस्कार है तीसवा जी डी बिरला पुरस्कार। तो जी डी बिरला जो पुरस्कार है ये आपका के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा वैज्ञानिक अनुसंधान यानी कि साइंटिफिक रिसर्च में योगदान के लिए जो है दिया जाता है। और इस बार जो है 2020 का जो अवार्ड है ये प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती को जो है दिया जाएगा और यह पुरस्कार उनको इंजीनियरिंग विज्ञान में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए जो है वो प्रदान किया जाएगा। यह पुरस्कार देखिए प्रतिवर्ष जो है, हाँ एक चीज़ और है इसमें कि यह इनका चयन सस्ती स्वास्थ्य सेवाओं के लिए विकासशील प्रौद्योगिकियों में उनके अनुप्रयोगों के लिए यानी कि उनके एक्सपेरिमेंट्स के लिए उनको दिया गया है। प्रोफेसर चक्रवर्ती भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी खड़गपुर के मैकेनिकल इंजीनियर विभाग में एक संकाय सदस्य रहे हैं। अब नेक्स्ट है, यह पुरस्कार प्रतिवर्ष भारत में कार्य कर रहे 50 वर्ष से कम आयु के भारतीय वैज्ञानिकों को उनके पिछले पाँच वर्षों की उपलब्धियों की मान्यता हेतु प्रदान किया जाता है। 1991 में अवार्ड स्टार्ट हुआ था और जी डी बिरला बिरला पुरस्कार जो है प्रोफेसर रूप मलिक को जैव भौतिकी के क्षेत्र में 2019 में जो है वो प्रदान किया गया था। तो अभी वाला जो 2020 का है सुमन चक्रवर्ती वाला, ये इंपॉर्टेंट है, इसी को याद रख लेना है ये पुरस्कार किसको दिया गया है। और अभी का जो ये क्वेश्चन तो आ सकता है क्योंकि दादा साहब फाल्के पुरस्कार पूछ लेते हैं, तो इक्यावन जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये रजनीकांत जो है उनको मिला है, साउथ के सुपरस्टार हैं, आप सबको पता ही है। और ये पुरस्कार तो देखिए दादा साहब फाल्के के जन्म शताब्दी 1969 से शुरू हुआ था। 10 लाख रुपए, एक स्वर्ण कमल और एक शॉल प्रदान की जाती है। और ये 1969 में हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री देविका रानी को जो है पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। 2018 का पचासवां जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये अमिताभ बच्चन को दिया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनको ध्यान रखना है। फिर देखिए नेक्स्ट जो सम्मान है उसका नाम है सरस्वती सम्मान। ये सम्मान भी जो है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ही दिया जाता है। तो अभी का जो रिसेंट ये अवार्ड है 2021 का, ये मराठी लेखक है जिनका नाम है शरण कुमार लिम्बाले, इनको जो है ये पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है और इनकी किताब का नाम है सनातन, इसके लिए ये अवार्ड जो है इनको दिया गया है। तो देखिए सरस्वती सम्मान भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची की भाषाओं में विगत दस वर्षों में प्रकाशित पुस्तक के भारतीय लेखक को जो है प्रदान किया जाता है। और 1991 में स्थापित सरस्वती सम्मान को देश में सबसे प्रतिष्ठित और सर्वोच्च जो है साहित्यिक पुरस्कार के रूप में मान्यता मिली हुई है।
पहला ये जो सरस्वती सम्मान है ये हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था, उनकी आत्मकथा जिसका नाम था दस द्वार से सोपान तक, ठीक है, उनके लिए जो है ये पुरस्कार इनको 1991 में जो है वो दिया गया था। और उसके अलावा तो इसमें कोई विशेष ऐसी बात है नहीं जिसको जाना जाए। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं फिल्म फेयर अवार्ड। तो देखिए फिल्म फेयर अवार्ड जो है ये भारतीय फिल्मों को दिया जाता है और ये पुरस्कार जो है सर्वश्रेष्ठ जो फिल्म है वो थप्पड़ को दिया गया है। निर्देशक है ओम राउत तान्हाजी वाले और अभिनेता है इरफान खान अंग्रेजी मीडियम, अभिनेत्री तापसी पन्नू, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता सैफ अली खान तान्हाजी के लिए और अभिनेत्री है फारूक जफ़र गुलाबो सिताबो की। और उसके बाद में डेब्यू वगैरह। अब ये तो देखिए इंटरेस्टिंग सारे सारे नाम इंटरेस्टिंग है तो आप पढ़ लीजिएगा इसमें कौन कौन से किस किस को ये अवार्ड दिया गया है। फिर नेक्स्ट है नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड। तो देखिए ये जो रेंजर अवार्ड है ये जो जितने भी अपने wild life sanctuary tiger reserves होते हैं वहाँ पर कोई अहम योगदान देता है वाइल्ड लाइफ के क्षेत्र में, उसको ये दिया जाता है। तो राजाजी टाइगर रिजर्व जो है वहाँ के जो रेंजर है जिनका नाम है महेंद्र गिरी, उनको जो है I U C N W C P A international ranger award जो है ये प्रदान किया गया है और यह पुरस्कार पाने वाले एशिया महाद्वीप के एकमात्र रेंजर वो बन गए हैं। तो देखिए ये जो I U C N W P W C P award जो है यानी world commission on protected area, इसके लिए पुरस्कार जो है वो दिया गया है। और अब देखते हैं जो ये राजाजी नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है सॉरी, ये आपका उत्तराखंड का जो है एक भारतीय राष्ट्रीय उद्यान और बाघ उद्यारण्य बाघ अभ्यारण्य है। देहरादून में स्थित ये अभ्यारण्य उत्तराखंड के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है। 1983 से पहले इस क्षेत्र में फैले जंगलों में तीन अभ्यारण्य थे, राजाजी, मोतीचूर और चिल्ला, और 1983 में इन तीनों को ही मिला करके राजाजी नेशनल पार्क जो है वो बना दिया गया है। और इनका नाम जो है स्वतंत्रता सेनानी राजगोपालाचारी के नाम पर इनका नाम राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जो है इसका रखा गया है। फिर नेक्स्ट है नेक्स्ट है राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021। तो देखिए प्रधानमंत्री जी ने ये पुरस्कार जो है वो अभी वितरित किए हैं और कई सारी कैटेगरीज में अवार्ड जो है वो दिया जाता है। इसमें एक भी कैटेगरी में जो है राजस्थान में जो ये अवार्ड नहीं दिया गया है। जैसे कि अब यहाँ पर देखिए दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार, इसमें 224 पंचायतों को दिया गया है। और जो नाना जी दादाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार ये 30 ग्राम पंचायतों को दिया गया। इन ग्राम पंचायतों में हो सकता है कोई राजस्थान की हो, बाकी जो है इसके अंदर जो ये श्रेणी फर्स्ट में जो है उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा अवार्ड मिले हैं, श्रेणी सेकंड के अंदर तेलंगाना में, श्रेणी थ्री में जो है कर्नाटक को जो है पुरस्कार मिले हैं। तो नेक्स्ट हम देखते हैं नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार। यह पुरस्कार जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर से उद्यमी बनी रुमाना सिन्हा सहगल को डिप्लोमेटिक मिशन ग्लोबल पीस द्वारा नेल्सन मंडेला विश्व मानवता पुरस्कार जो है वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड्स प्रदान किया गया है। ये हैदराबाद की रहने वाली हैं और बिजनेस मिंट द्वारा सामाजिक उद्यमिता के लिए 50 बिजनेस लीडर का राष्ट्रव्यापी पुरस्कार जो है ये इनको दिया गया था। और फिर जो है इतना ही है बस, इसके बारे में इतना ही ध्यान में रखना है, बाकी जो है नेक्स्ट वाली न्यूज़ छोड़ सकते हैं अपन। फिर है डॉक्टर कृति के करंत जो है इनको वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड से सम्मानित किया गया और ये जो है पहली भारतीय बनी है जो इस अवार्ड से सम्मानित की गई हैं, वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड। तो ये हमको ध्यान रखना है, ये बेंगलुरु की हैं और ये पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय और पहली ही एशियाई महिला ये हैं। फिर नेक्स्ट है, श्यामला गणेश को मिला जापान का order of the rising sun सम्मान। ये जापानी भाषा स्कूल की पूर्व निदेशक और बेंगलुरु की अध्यापिका श्यामला गणेश को जापान सरकार ने order of the rising sun सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की है। यह सम्मान भारत में जापान की बेहतर समझ को बढ़ावा देने और दोनों देशों के मध्य संबंध को प्रगाढ़ बनाने के लिए जो है वो दिया जाता है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, इसके बाद में जो ये अंतर्राष्ट्रीय राउंड अप, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय राउंड अप जो है इसके अंदर, इसके अंदर कुछ विशेष पुरस्कार नहीं है, एक सरसरी निगाह वाले पुरस्कार हैं, कुछ खास इसमें बताने जैसे कोई पुरस्कार है नहीं अब। अब नेक्स्ट जो हमारा जो वीडियो होगा वो खेल परिदृश्य के ऊपर होगा, जिसमें हम जो इंपॉर्टेंट गेम्स स्पोर्ट्स हुए हैं जिसके अंदर जो भी हुए हैं उनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। और ये लास्ट वीडियो होगा, फिर उसके बाद में आपका ये बारहवां नंबर का वीडियो है, फिर तेरहवां वीडियो बनेगा और फिर जो है ये पूरी मैगजीन आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, आप बने रहिएगा चैनल के साथ में। Thank you so much, all the very best to all.